बागवान भाइयों, आप यकीन नहीं करेंगे, जो फर्स्ट एंड थर्ड ट्रीटमेंट हुआ था उस ट्रीटमेंट के कारण apple फ्लावर के boron स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई, फ्रूट सेट भी उस बगीचे में काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा और क्रॉप भी उस बगीचे में बहुत ही अच्छी थी। तो बागवान साथियों, ये जो तीन ट्रीटमेंट है, अगर आप इसके बारे में कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बागवान साथियों, आज हम एक एक्सपेरिमेंट को डिस्कस करने वाले हैं जो जो है एक यूरोपियन कंट्री पोलैंड में किया गया था। इस एक्सपेरिमेंट में एक बगीचे को, एक कमर्शियल apple ऑर्चर्ड को तीन बराबर हिस्सों में बांटा गया और उन तीन हिस्सों में एक तीन तरह के ट्रीटमेंट जो है अप्लाई किए गए। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि post harvest post harvest spray urea और boron के apple yield and apple quality, fruit quality में किस तरह के प्रभाव जो है रहते हैं, तो उसके बारे में हम आज मैं डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो बागवान साथियों, जैसा कि हमने बताया कि एक एक्सपेरिमेंट जो है परफॉर्म किया गया था पोलैंड में, तो उस एक्सपेरिमेंट में तीन एक apple ऑर्चर्ड को तीन बराबर हिस्सों में बांटा गया और उसमें तीन ट्रीटमेंट अप्लाई किए गए। जो हमारा फर्स्ट हिस्सा था apple ऑर्चर्ड का, उसमें जो है सिर्फ पोस्ट हार्वेस्ट में boron की स्प्रे की गई। दूसरे हिस्से में जो हम ट्रीटमेंट होता है उसमें जो है urea की स्प्रे की गई थी और जो थर्ड हिस्सा है उसमें urea और boron की कंबाइंड स्प्रे की गई थी। तो कुछ समय बाद उसमें जो रिज़ल्ट आए वो इस प्रकार से हैं। जो ये तीनों ट्रीटमेंट परफॉर्म किए गए थे इससे लीव्स जो है बहुत ही ज़्यादा डैमेज हुई, परंतु परंतु जो स्प्रे सिंगल boron की जो स्प्रे हुई थी उस हिस्से में अन्य दो हिस्सों के मुकाबले जो लीफ डैमेज था वो बहुत ही कम हुआ। अगर हम बात करें आने वाले साल में इसके रिज़ल्ट की, तो जहाँ पे boron एंड boron और urea कंबाइंड स्प्रे की गई थी वहाँ पे apple फ्लावर के boron स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दर्ज की, फ्रूट सेट भी वहाँ पे काफ़ी अच्छा था और क्रॉप भी बहुत ही अच्छी थी। बल्कि जहाँ पे सिर्फ urea की ही स्प्रे की गई थी वहाँ पे जो है इतने अच्छे रिज़ल्ट नहीं रहे। प्लांट की रिप्रोडक्टिव ग्रोथ को इम्प्रूव करने के लिए urea और boron की स्प्रे के मुकाबले सिंगल boron की स्प्रे जो है काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रही।
तो बागवान साथियों, अब हम बात करते हैं apple फ्रूट के ब्लशिंग, फ्लैश फॉर्मनेस और सोल्यूबल सॉलिड कंसंट्रेशन की। तो इन चीज़ों पे जो है इन स्प्रे का कोई भी ज़्यादा अच्छा इफ़ेक्ट नहीं पड़ा। तो ये जो रिज़ल्ट हमने आपको बताया, ये बताते हैं कि boron की कमी होने की स्थिति में पोस्ट हार्वेस्ट boron की स्प्रे जो है काफ़ी सक्सेसफुल रहती है रिप्रोडक्टिव ग्रोथ को इम्प्रूव करने के लिए। सिंगल boron की स्प्रे जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। और boron और urea की जो हमने स्प्रे दूसरी बताई थी उसके मुकाबले सिंगल boron की स्प्रे जो है काफ़ी अच्छी इफ़ेक्टिव रही। और अब हम बात करते हैं कंबाइंड स्प्रे की, you, urea and boron की। तो ये स्प्रे ऑटोमन के टाइम जो है रिकमेंडेड है, जब सॉइल की जो बी एंड सॉइल की boron एंड नाइट्रोजन जो अवेलेबिलिटी होती है वो लिमिटेड रहती है। तो बागवान साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।